यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति के अंतर्गत हम लोग इसको तो पढ़ चुके हैं, सामाजिक परिवर्तन के युग देख चुके हैं हम लोग, और इसमें हम लोगों ने देखा था उदारवादी, रेडिकल्स और कंजर्वेटिव्स के बारे में। इनको बहुत अच्छे से हम लोग समझ चुके हैं, देख चुके हैं कि इन लोगों ने किस तरह से सामाजिक परिवर्तन का झंडा हाथ में लेकर के आगे बढ़े थे। हमने औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन को भी समझ लिया है इस किताब में, और इस किताब में हम पढ़ते हुए आगे बढ़े थे तो हमने जाना था कि यूरोप में समाजवाद किस तरह से आया। यूरोप में समाजवाद के आगमन के समय हमने जब पढ़ रहे थे तब हमने देखा था कि समाजवादी जो थे वे निजी संपत्ति के घोर विरोधी थे, जबकि रेडिकल्स और जो और लोग थे वो लोग वे निजी संपत्ति को लेकर के सेंट्रलाइज रहे, उसके लिए कोई ज़्यादा आपत्ति प्रकट नहीं करते थे। लेकिन हाँ, समाजवादी पूरी तरीके से इसका विरोध करते थे। उद्योगपतियों द्वारा भी समाजवादी व्यवस्था को सहकारिता के रूप में लागू करने का प्रयास किया गया। रॉबर्ट ओवेन उनमें से एक थे, लेकिन रॉबर्ट ओवेन जैसे लोगों के प्रयासों को कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स ने नकार दिया। उनका कहना यह था कि जो लोग खुद पूंजीवादी मानसिकता के हों, जो लोग खुद उद्योगपति हों, जो जो खुद उद्योगों से लाभ कमा रहे हों, वो भला गरीब वर्ग का, मजदूरों की मेहनत का कैसे कीमत आकलन कर पाएंगे। ये सारी चीज़ें उन्होंने सोचा और इसलिए इनकी चीज़ों को नकार दिया। समाजवाद के समर्थन के लिए वर्ल्ड वाइड परिषदें बनी। द्वितीय इंटरनेशनल जो था इन्हीं में से एक था कि जो समाजवादी विचारधारा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करने का प्रयास करने की कोशिश करने वाले लोगों का एक संगठन था द्वितीय इंटरनेशनल। इसके अलावा इंग्लैंड में, जर्मनी में बहुत सारी जगहों पर यूनियंस बनना शुरू हुई जो समाजवादी यूनियन थी, जो मजदूरों किसानों के लिए लड़ती थी। विशेषकर मजदूरों के लिए इनकी लड़ाइयाँ ज़्यादा थीं। फिर हमने पढ़ा था जार निकोलस, ये फ़ोटो आप देख रहे हैं, ये जार निकोलस द्वितीय का फ़ोटो है। हमने रूसी क्रांति को देखा, समझा और रूसी साम्राज्य कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ था। ये जो रूसी साम्राज्य आपको लिखा हुआ ये दिख रहा है, इसको हमने जाना कि किन किन कौन कौन से देश इसमें शामिल थे। इसके बाद हमने तत्कालिक रूसी आर्थिक व्यवस्था, सामाजिक व्यवस्था, धार्मिक व्यवस्था के अंतर्गत हम लोगों ने देखा कि वहाँ पर आर्थोडॉक्स और तमाम तरह की जो ईसाई कम्युनिटीज़ थीं उनके बारे में जाना। रूस में एक बहुत अच्छी बात जो हमने देखी थी वो देखी थी कि रूसी किसान यूरोप के बाकी किसानों के मुकाबले एक मामले में भिन्न थे कि वे अपनी ज़मीनें अपने उपयोग के बाद कम्यून को वापस कर देते थे। ये महत्वपूर्ण है, एग्जाम में इस तरह की चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि यूरोप के बाकी किसानों के मुकाबले किस लिहाज से रूसी किसान भिन्न थे। फिर रूस में समाजवाद, तो रूस में जो समाजवाद का आना हुआ था वह समझ लो यूरोप का गेटवे था, समाजवाद का गेटवे था रूस। तो यूरोप में समाजवाद रूस के रास्ते ही एंटर किया, ये हम लोगों ने पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं। रूस में उन्नीस को उन्नीस सौ पाँच की जो क्रांति हुई उसमें जदीदी जो मुस्लिम इलाकों में इस्लाम के आधुनिकीकरण की बात करते थे उनका पोलैंड के राष्ट्रवादियों का समर्थन उनको मिला था और इस तरह से पहली बार ड्यूमा से परिचित हुए थे। 1905 की क्रांति हालांकि बहुत ज़्यादा सफल क्रांति नहीं कहा जा सकती, लेकिन हाँ एक दृष्टि से लोकतांत्रिक अधिकारों की दृष्टि से 1905 की क्रांति बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल थी, क्योंकि जार ने ड्यूमा के गठन को सहमति दी थी और आम जनता को पहली बार ये लगा था कि हाँ उनके भी कुछ लोकतांत्रिक अधिकार हैं रूस के अंदर। तो इतने में प्रथम विश्व युद्ध छिड़ गया और लोगों ने जार का समर्थन किया, लेकिन जार ने उन लोगों को ध्यान नहीं दिया और रूसी सेना युद्ध के मोर्चों पर पराजित हुई। लौटती हुई सेना ने बहुत सारे जगह पर आग लगा दी रास्ते में और बिल्डिंग्स को, इमारतों को, खेतों को, सबको आग लगा दी, जिससे रूस में बहुत विकराल स्थिति पैदा हो गई। मतलब अगर हम ये बात करें कि 1916 की स्थिति में सर्दियों की बात, तो रोटियों की दुकान पर अक्सर दंगे जैसी स्थिति होने लगी, भूखों मरने वाली नौबत रूस में आ गई थी। यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं और अब आज हम देखेंगे पेत्रोग्राद। पेत्रोग्राद क्यों? इसका नाम था सेंट पीटर्सबर्ग। सेंट पीटर्सबर्ग का नाम बदलकर क्या हो गया था? पेत्रोग्राद। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं पेत्रोग्राद में फरवरी क्रांति के बारे में। रूस में समाजवाद एवं रूसी क्रांति के अंतर्गत हमारा जो अध्ययन होगा आज का, वो फरवरी क्रांति की भूमिका, इसके अंतर्गत हम देखेंगे फरवरी के बाद क्या हुआ और इसके बाद अगले वीडियो में हम अक्टूबर 1917 की क्रांति पर बात करेंगे। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं पेत्रोग्राद में फरवरी क्रांति अध्याय को आरंभ करते हैं। Hello students, e-Classes by Manish sir आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं और मैं हूं मनीष शंकर तिवारी। यूरोप में समाजवाद का आना और रूसी क्रांति, यही वो विषय है जो हम काफ़ी लंबे टाइम से पढ़ते आ रहे हैं। आप लोग कहेंगे कि हमारे इतिहास की किताब में बड़े-बड़े पाठ दिए हैं, फ्रांसीसी क्रांति पढ़ना शुरू किए थे तो क्रांति खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। यही हाल रूसी क्रांति का है। लेकिन आपको बता दें कि यदि एक बार हमको ये क्रांति, इनकी स्थितियाँ समझ में आ जाती हैं तो बहुत रोचक हैं और आने वाले क्लासेस में जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे यही दृष्टिकोण, मतलब पूरे विश्व को एक तरह से वैचारिक खुराक देने का काम इन्हीं क्रांतियों ने किया था। इसलिए इन क्रांतियों के बारे में पाठ्यक्रम की दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही, हमको अन्य जानकारियों की दृष्टि से, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की दृष्टि से और हमारे दृष्टिकोण को सुदृढ़ करने के लिए, विकसित करने के लिए भी इन दो क्रांतियों का अध्ययन आवश्यक है। विश्व युद्ध चल रहा था, रूसी सेना पराजित हो चुकी थी और रूस के हालात भयानक हो चुके थे, बद से बदतर होते जा रहे थे। पेत्रोग्राद की स्थिति की हम बात कर रहे हैं। पेत्रोग्राद, अब आपको लग रहा होगा कि अभी तक हम सेंट पीटर्सबर्ग बोला करते थे, अब हम बोलने लगे हैं पेत्रोग्राद। तो आपको बता दूं कि जो रूस की राजधानी थी उसका नाम सेंट पीटर्सबर्ग था। सेंट पीटर्सबर्ग बोलने में, उच्चारण में जर्मन उच्चारण आता था, तो रशियन उच्चारण वाला नाम रखा गया पेत्रोग्राद, मतलब पीटर का शहर। पीटर महान वहाँ के राजा हुआ करते थे, जार हुआ करते थे, उसके नाम पे ये शहर रखा गया नाम पेत्रोग्राद। तो नाम परिवर्तन, जैसे हमारे यहाँ भी नाम परिवर्तन का बड़ा चलन है, शहरों के नाम अक्सर बदल दिया करते हैं हम लोग, जैसा जनमत चाहता है वैसा। तो वहाँ का जनमत चाहता था कि सेंट पीटर्सबर्ग का नाम बदल दिया जाए, तो रूस में बदल दिया, पेत्रोग्राद रख दिया। तो चलिए आज हम यही देखते हैं रूस की राजधानी पेत्रोग्राद में फरवरी क्रांति। चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे फरवरी के बाद। वहाँ पर हमने देखा कि रूस में 1905 की क्रांति हो चुकी थी। प्रथम विश्व युद्ध में पराजय के बाद रूस की राजधानी की हालत बहुत ख़राब थी। सन 1917 में पेत्रोग्राद की बात करें अगर हम, तो वहाँ पर खाने के लाले पड़े हुए थे, थालियों में अनाज या भोजन नाम की चीज़ नहीं बची थी। ये सारी चीज़ें थीं। लेकिन अगर हम वो एरियल व्यू से देखें, यदि हम किसी हेलीकॉप्टर या हवाई जहाज़ से पेत्रोग्राद शहर के ऊपर से गुजरते तो हमको वहाँ पर देख के ही समझ में आ जाता था कि इस नगर की जो बसाहट है, जो बनावट है, वह जनता को देखकर तय की गई है। मतलब गरीबों को एक तरफ बसा दिया गया और अमीर लोग एक तरफ बस गए। लेकिन ये डिवाइडेशन कौन कर रहा था? एक तरफ गरीबों की बसाहट हो, एक तरफ मजदूर रहें, एक तरफ अमीर लोग रहें, लेकिन बीच में ऐसी कौन सी दीवार स्थापित हो? जी हाँ, बीच में जो लाइन अलग करती थी वह थी एक नदी, नेवा नदी। उसका नाम था नेवा नदी। अब एग्जाम में यदि आपको आता है कि पेत्रोग्राद किस शहर के किनारे बसा है, तो उत्तर आएगा नेवा नदी के किनारे पेत्रोग्राद या सेंट पीटर्सबर्ग या लेनिनग्राद बसा हुआ है। तो अब यहाँ पर रूस में हमने जैसा कि आपको बताया कि जनता के तीन लेयर्स थे, सोसाइटी का स्ट्रक्चर तीन प्रकार का था। कुलीन वर्ग पहले नंबर पर, दूसरा अमीरों का वर्ग था और तीसरा था गरीब गुरबा और मजदूरों का, किसानों का। किसान भी छोटे किसान, बड़े किसान जो पूंजीपति किसान थे वो लगभग अमीरों के कैटेगरी में आ जाते थे। तो रूस का जो राजधानी थी, रूस की जो राजधानी थी पेत्रोग्राद, उसको भी ऐसे ही बसाया गया था अमीरों और गरीबों की दृष्टि से। इस तरह से नदी के किनारे यह शहर बसा हुआ था। यहाँ पर मजदूरों के क्वार्टर्स, इस तरह से जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये मजदूरों के क्वार्टर्स जो थे, और कारखाने, जो भी कारखाने थे नेवा नदी के दाएं तट पर बनाए गए थे। ये नेवा नदी आपको दिख रही है, इस नेवा नदी के दाएं तट पर मजदूरों के रहने के लिए आवास यानी क्वार्टर्स और कारखाने बसे हुए थे। अब आप दिमाग लगाइए, सोचिए कि उस समय के जो अमीर लोग थे उन्होंने मजदूरों को किस तरफ रखा, जिधर कारखाने थे उधर ही मजदूरों का आवास बना दिया, ताकि कारखानों का धुआं उआं से परेशान वही लोग हों, साथ में एक कारखानों की गंदगी इत्यादि भी वो झेलने को मजबूर हुआ करते थे। अब हम बात करें बाएं किनारे की, नेवा नदी के बाएं किनारे पर क्या क्या था। तो नेवा नदी का जो बायां किनारा था वहाँ पर बड़े फैशनेबल इलाके थे, बड़ी बड़ी इमारतें थी, अच्छे अच्छे लोग, बाजार अच्छे थे वहाँ पर। विंटर पैलेस भी इसी तरफ था। विंटर पैलेस के बारे में अपने नरसिंहपुर ज़िले के जो गाडरवारा के ओशो हैं उन्होंने एक बहुत अच्छी कहानी लिखी हुई है कि विंटर पैलेस एक बहुत बड़े पत्थर के ऊपर बना हुआ है। इसके बारे में आप लोग सर्च करने की कोशिश कीजिएगा, ओशो के साहित्य में सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। अभी हमारे विषय नहीं है, हम ये देख रहे हैं कि नेवा नदी के बाएं किनारे पर विंटर पैलेस था, फैशनेबल इलाके थे, कुछ सरकारी इमारतें भी बाएं किनारे पर थीं। एक महल भी यहाँ पर था, वो महल जिसमें ड्यूमा की बैठकें होती थीं वो भी बाएं किनारे पर स्थित था। ड्यूमा क्या है ये आपको बता चुके हैं कि ड्यूमा जो है वो रूस की निर्वाचित प्रतिनिधियों की एक सभा थी। तो ये तो आप लोगों ने देख लिया बसाहट के बारे में कि रूस की जो राजधानी थी पेत्रोग्राद या सेंट पीटर्सबर्ग, वह नेवा नदी के किनारे बसा हुआ था। नेवा नदी के दाएं किनारे पर मजदूरों के मकान थे और फैक्ट्रियां थीं, जबकि बाएं किनारे पर जार का महल यानी राजा का महल था, बड़े-बड़े लोगों के फैशनेबल रिहायशी इलाके थे, विंटर पैलेस तो था ही, साथ में सरकारी इमारतें भी इसी तरफ थीं और ड्यूमा की बैठक भी इसी तरफ होती थी, तो ड्यूमा वाला महल भी यही था। लेकिन होता क्या है कि फरवरी की बात है, फरवरी में जो फरवरी क्रांति पढ़ रहे हैं इसलिए फरवरी महीने को फोकस किया है यहाँ पर, कोई भी बात होगी तो फरवरी को लेकर के होगी अभी यहाँ पर। तो, तो फरवरी में मजदूरों के इलाका, कौन सा था मजदूरों का इलाका, ये बात फरवरी की हो रही है। फरवर-, फरवरी में मजदूरों के इलाके में अनाज की भारी कमी हो गई, थालियों से अनाज गायब होने लगा, परोसा जाता फिर गायब हो जाता। मतलब मजदूर वाले इलाकों में जहां पर मजदूर रहते थे, बाएं दाएं तट पर रहते थे, आपको पता है ना मजदूर किस तट पर रहते थे, नेवा नदी के दाएं तट पर, जहां पर ये सर्किल दिख रहा है, वहां पर मजदूरों के इलाके में खाने वाली चीज़ों की भारी किल्लत हो गई। और एक चीज़ और हुई, उस साल ठंड बहुत ज़्यादा पड़ी और इतनी विकट ठंड पड़ी कि वहाँ पर लगभग खाने की सामग्री आसमान छूने लगे उनके दाम। भीषण कोहरा और बर्फबारी भी हुई। मतलब वहाँ पर एक तो प्रथम विश्व युद्ध की मार थी, वैसे ही किल्लत थी अनाज की इत्यादि की, और ऊपर से इतनी ठंड, भीषण कोहरा और बर्फबारी ने किसानों की कमर तोड़ दी, गरीब आदमियों की तो हालत ही खराब कर दी। अब ऐसी स्थिति में जार एक तरफ लगा था कि ड्यूमा को भंग कर दिया जाए, जबकि संसद के प्रतिनिधि, संसद मतलब ड्यूमा के, जो ड्यूमा में प्रतिनिधि चुनकर गए थे। अच्छा, अब आपको बता दें कि ड्यूमा में कौन से प्रतिनिधि थे। ड्यूमा में तीसरी ड्यूमा थी ये, पहली दो ड्यूमा तो जार ने भंग कर दी थी, लेकिन जार ये चाह रहा था कि तीसरी ड्यूमा भी भंग हो जाए, जबकि उस ड्यूमा में जार के समर्थक लोग ही थे। इसके बावजूद भी जार ये चाहता था कि ड्यूमा भंग कर दी जाए, क्योंकि वो अपने सिर पे किसी तरह का कोई लोड ही नहीं लेना चाहता था। जबकि ड्यूमा के प्रतिनिधि ये चाहते थे कि निर्वाचित सरकार बची रहे, जनता ने वोट देकर जो ड्यूमा चुनी है, जो ड्यूमा बनाई है, वो नष्ट ना हो। और इसलिए जार द्वारा जो कोशिश की जा रही थी ड्यूमा को भंग करने की, उसे बचाने के लिए दौड़ पड़े और ड्यूमा को बचाने की पूरी कोशिश करते रहे और जार द्वारा जो ड्यूमा भंग की जा रही थी उसका विरोध करते रहे। इसी बीच वहाँ की बात अगर हम करें दाएं तट पर, दाएं तट पर 22 फरवरी को, फिर फरवरी की बात आती है, 22 फरवरी की बात है, एक फैक्ट्री में तालाबंदी घोषित कर दी गई। कुछ कारण ऐसे हो गए वहाँ पर कि मजदूरों को मालिक का व्यवहार ठीक नहीं लगा और उन्होंने तालाबंदी की घोषणा कर दी। अगले ही दिन, मतलब जैसे ही उन्होंने 22 फरवरी को तालाबंदी की घोषणा की, 23 फरवरी की बात है, 23 फरवरी को अन्य फैक्ट्रियों के मजदूर भी समर्थन में आ गए। लगभग 50 फैक्ट्रियों के मजदूरों ने हड़ताल का एक साथ ऐलान कर दिया। कब? 23 फरवरी को। 22 फरवरी को एक फैक्ट्री में तालाबंदी हुई और 23 फरवरी को बाकी 50 फैक्ट्रियों के मजदूरों ने भी अपनी फैक्ट्रीज में तालाबंदी कर दी, हड़ताल का ऐलान कर दिया। जब ऐसा हुआ तो बहुत सारे कारखानों में हड़तालों का नेतृत्व जो है वह महिलाओं ने संभाल लिया। महिलाएं भी, चूंकि हम जान चुके हैं कि महिलाएं भी कारखानों में काम करने जाने लगी थी, तो वहाँ पर यह स्थिति आ गई कि जब तालाबंदी हुई, हड़तालें शुरू हुई, तो कई कारखाने ऐसे थे जहां पर औरतों ने बोल दिया कि जब हमारे भाई हड़ताल पर हैं, हमारे पति हड़ताल पर हैं, तो हम कैसे सहयोग कर सकते हैं फैक्ट्री मालिकों का, हम भी हड़ताल पर जाएंगे। और जैसे ही वो लोग हड़ताल पर गए, उसी दिन को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के नाम से माना जाता है। अच्छा, अब आप लोगों को लग रहा होगा कि अच्छा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है वह 8 मार्च को मनाया जाता है। ये कैलेंडर के कारण हो रहा है, ये सारी चीज़ें जो गड़बड़ी है। यहाँ पर फरवरी के महीने में आपको दिख रहा होगा कि ये फरवरी दिखा रहा है, लेकिन कैलेंडर जो ग्रेगेरियन कैलेंडर, ग्रेगोरियन कैलेंडर चल रहा है, उसमें 23-24 फरवरी की जो डेट है वह है 8 मार्च को आती है। इसलिए हम 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के नाम से मनाते हैं। और क्यों मनाते हैं? क्योंकि इस दिन कारखानों में हड़तालों का नेतृत्व जो है वह औरतों ने आरंभ किया था और इसीलिए इस दिन को हम अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं कि आंदोलन बढ़ता गया। जब आंदोलन बढ़ता गया तो नेवा नदी के उस पार, यहाँ पर ये आंदोलनकारी अभी हड़ताल कर रहे थे फैक्ट्रीज में, ये लोग जनता बस्ती को पार कर गए और पार करके बीचों बीच राजधानी के आ गए नेवस्की प्रॉस्पेक्ट तक। अब ये नेवस्की प्रॉस्पेक्ट क्या है? ये गली मोहल्ले का नाम है, जैसे आपके शहरों में होगा गांधी चौक, इस तरह का होता है ना, गांधी चौक, झंडा चौक, चांदनी चौक या सुपर बाजार, इस तरह के नाम होते हैं। तो ऐसे ही जो रूस की जो राजधानी थी, जो मेन मार्केट था, वह कहलाता था नेवस्की प्रॉस्पेक्ट। तो वहाँ तक ये आंदोलनकारी पहुँच गए। हालांकि इन आंदोलनकारियों को किसी भी राजनीतिक पार्टी का कोई या किसी सक्रिय संगठन का कोई सहयोग नहीं मिल रहा था, ना तो ये लोग उनको अभी कोई संचालित कर रहे थे। ये जो भी मजदूर आंदोलन कर रहे थे, ये आंदोलन उनका अपना आंदोलन था, स्वतः स्फूर्त आंदोलन था। इसमें किसी भी राजनीतिक पार्टी का अभी तक कोई सहयोग या संचालन हासिल नहीं हो पाया था। लेकिन जब फैशनेबल रिहायशी इलाकों और सरकारी इमारतों को मजदूरों ने घेर लिया, तो क्या हुआ, जब सरकार को पता चला कि मजदूरों ने अपने दाएँ किनारे से बाएँ किनारे आ चुके हैं ये लोग और नेवेस्की प्रॉस्पेक्ट से हटकर सरकारी इमारतों को, फैशनेबल रिहायशी इलाकों को मजदूरों ने घेर लिया है। अच्छा, ऐसा क्या हुआ, जब वो गली से गुजर रहे थे मजदूर लोग, उस दौरान जनता बस्ती क्रॉस करके जब वो लोग वहाँ पहुँचे तो वहाँ उन्होंने देखा कि जो अमीर लोग जिस जगह पर रहते हैं वहाँ दुकानों में पाव रोटी की, खाने के सामग्री के भंडार लगे हुए हैं। उनको देखकर उन भूखे मजदूरों के मन में ये लगा कि यार हम भूखे मर रहे हैं, हमारे बच्चे एक एक निवाले के लिए तड़प रहे हैं और यहाँ दुकानों में रोटियों के भंडार लगे हुए हैं, खाद्य खाद्य सामग्री दुकानों में अंबार लगा हुआ है। तो उन्होंने उन दुकानों पर हमला बोल दिया, उनको लूटने लगे। वो जब लूटने लगे तो सरकार ने उस पर कर्फ्यू लगा दिया। शाम तक सारे प्रदर्शनकारी तितर बितर हो गए। ये कब की बात है? तेईस फरवरी की। बाईस फरवरी को फैक्ट्री में तालाबंदी की एक फैक्ट्री में, तेईस फरवरी को दूसरी फैक्ट्री के लोग आ गए और यहाँ पर ये लोग जनता बस्ती क्रॉस करके और मार्केटों को लूटने लगे। ये लोग, भाई पेट का सवाल था, बच्चों का पेट भरना था, तो उन्होंने ये काम किया। तेईस और चौबीस तारीख को ये लोग फिर से इकट्ठा होने लगे। जब ये लोग फिर से इकट्ठा होने लगे तो सरकार को लगा कि ये मामला बिगड़ सकता है, तो सरकार ने उन पर नज़र रखने के लिए घुड़सवार सैनिकों को और पुलिस को तैनात कर दिया कि जाओ देखो, उन पर नज़र रखो कि ये मजदूर आखिर करना क्या चाहते हैं, ये कर क्या रहे हैं। इसी बीच राजमहल में, विंटर पैलेस में एक अलग तरह का निर्णय हो जाता है। ये बात 25 फरवरी की है, हमने 22 फरवरी से मामला आरंभ किया है, 22 निकल गई, 23 निकल गई, 24 निकल गई। 25 फरवरी दिन रविवार की बात है। विंटर पैलेस में जार बैठे बैठे सारी चीज़ों का जायजा लेता है और आखिर में ये कहता है कि ड्यूमा को बर्खास्त किया जाता है। जैसे ही जार ने यह सरकारी निर्णय लिया कि ड्यूमा को बर्खास्त किया जाता है, सरकार के इस निर्णय के खिलाफ राजनीतिक बयान देने लगे। वो कहने लगे कि इस तरह से चुनी हुई संस्था का बर्खास्त किया जाना ठीक नहीं है, जार तानाशाह है, जार निरंकुश है, तमाम तरह की बातें की जाने लगी। जब ड्यूमा बर्खास्त हो गई तो ड्यूमा के प्रतिनिधि भी जो थे, राजनीतिक प्रतिनिधि जो थे, वो बेकार हो गए। भाई इसके पहले कोई राजनीतिक संगठन मजदूरों के साथ खड़ा नहीं था, लेकिन जैसे ही ड्यूमा को बर्खास्त किया तो जो राजनीतिक संगठन थे उन्होंने भी इस आंदोलन में घी डालने का काम शुरू कर दिया। 26 तारीख को बहुत बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी जो है वे बाएँ तट पर इकट्ठा होने लगे और आंदोलन को तेज करने का प्रयास करने लगे। अब बात आती 27 तारीख को, तो पुलिस का मुख्यालय भी इसी तरफ था। 25 तारीख को ड्यूमा बर्खास्त हुई, राजनीतिक लोगों के पेशानी पर बल पड़ा, मजदूरों के वे साथ आए और उन्होंने फिर से प्रदर्शन के लिए इकट्ठा होना शुरू कर दिया। 27 तारीख को उन्होंने क्या किया, 27 फरवरी की बात हो रही है अब, 27 फरवरी को उन्होंने पुलिस मुख्यालय पर हमला बोल दिया और उसे तहस नहस कर दिया। मतलब 27 फरवरी को जो आंदोलनकारी भीड़ थी उसने राजनीतिज्ञों के साथ मिलकर पुलिस मुख्यालय को नेस्त नाबूद कर डाला। साथ ही अब जब भीड़ इकट्ठी हो गई, उसके हौसले बुलंद हो गए, तो यह भीड़ जो है रोटी हमको खाने के लिए रोटी दो के नारे लगाने लगी, हमको पूरी तनख्वाह दो के नारे लगाने लगी और बोलने लगी कि हमारे जो काम के घंटे हैं वो घटाए जाएं और काम के घंटे के एवज में ही हमको तनख्वाह दी जाए। साथ ही वे लोकतांत्रिक अधिकारों के पक्ष में भी नारे लगाते रहे। लोकतांत्रिक अधिकारों के नारे क्यों लगाने लगे वो? क्योंकि ड्यूमा को बर्खास्त कर दिया गया था, राजनीतिक दलों का समर्थन भी मजदूर यूनियंस के साथ हो गया था। हम पहले के पाठ में पढ़ चुके हैं कि मजदूरों का और राजनीतिक संगठनों का रेडिकल्स के साथ, उदारवादियों के साथ टाई अप हो गया था। ये हम पिछले अध्यायों में देख चुके हैं। और ये भीड़ अब लोकतांत्रिक हक, रोटी, तनख्वाह और काम के घंटों को लेकर के नारेबाजी करने लगे। सरकार ने देखा कि स्थिति नियंत्रण से बाहर न चली जाए तो उन्होंने एक बार फिर घुड़सवार सैनिकों को उनके सामने तैनात कर दिया। अब घुड़सवार सैनिक और मजदूर आमने सामने हो गए थे, लेकिन घुड़सवार सैनिकों की जो एक टुकड़ी थी उसने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से साफ मना कर दिया। उन सैनिकों ने बोला कि ये मजदूर हमारे भाई हैं, हम इनके ऊपर गोली नहीं चलाएंगे। बल्कि एक जगह तो सिपाहियों ने एक रेजिमेंट में अपने अफसर को गोली मार दी। अभी आपको याद आ रहा होगा मंगल पांडे वाला किस्सा है ना, जैसे मंगल पांडे ने अपने ही अंग्रेज अधिकारी पर गोली चला दी थी, तो ये जो है सिपाहियों ने एक रेजिमेंट में अपने बैरक के एक अफसर पर गोली चला दी। जब ये बात फैल गई तो तीन दूसरी रेजिमेंटों ने भी बगावत कर दी और वे सारे के सारे हड़ताली मजदूरों के साथ आकर मिल गए। मजदूरों के ऊपर सैनिकों ने बोला हम इनके ऊपर गोलियां नहीं चलाएंगे, और ना केवल गोलियां मजदूरों के ऊपर नहीं चलाएंगे, लेकिन यदि आप हमको मजबूर करोगे तो जो हमको गोली चलाने का आदेश देगा हम उसी को निपटा देंगे। ये सैनिकों का फलसफा बन चुका था और सैनिकों ने किया भी ऐसे ही। एक रेजिमेंट में अफसर ने बोला कि मजदूरों को जाके गोली मारो, उसने बोला नहीं साहब, मजदूरों को नहीं, आप ही ले लो। और इस तरह से मजदूरों का और सैनिकों का साझा संगठन बन गया। मजदूर और सैनिक इकट्ठे होने लगे। चलिए हम देखते हैं, समझते हैं कि मजदूर और सैनिक इकट्ठे होकर नया क्या तैयार करते हैं। उसी शाम को सिपाही और मजदूर एक सोवियत परिषद का गठन करने के लिए उसी इमारत में इकट्ठे हुए जहां अभी तक ड्यूमा की बैठक हुआ करती थी। मैं ड्यूमा को बर्खास्त कर दिया था। अब यहाँ पर ये सैनिक और ये मजदूर आंदोलनकारी ये आए और ये ड्यूमा की बैठक जहां होती थी उस भवन में आकर इकट्ठे हो गए और यहीं पर इन दोनों ने मिलकर पेत्रोग्राद सोवियत का निर्माण किया।
इस तरह से पेत्रोग्राद सोवियत का जन्म हुआ। सोवियत का अर्थ होता है परिषद, मतलब सैनिक मजदूर परिषद का गठन पेत्रोग्राद में हुआ, इसलिए इसे हम पेत्रोग्राद सोवियत के नाम से भी जानते हैं। अब आपके एग्जाम में यदि आता है कि इस पेत्रोग्राद सोवियत का जन्म कैसे हुआ, तो सैनिकों एवं मजदूरों के द्वारा पेत्रोग्राद सोवियत का जन्म हुआ, की स्थापना हुई, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं, जब हालत बिगड़ गई, जब इस तरह की स्थिति बन गई तो अगले दिन एक प्रतिनिधिमंडल जार से मिलने के लिए गया, उसको समझाने के लिए गया कि जार हालत ख़राब है, आप एक काम करो, हम लोगों की बात मान लो, ड्यूमा की बर्खास्तगी ठीक नहीं है। ये सारी बातें समझाकर प्रतिनिधिमंडल रवाना हो गया। इसके बाद जो जार के सैनिक कमांडर थे उन्होंने राजा को सलाह दी कि पब्लिक बहुत गुस्से में है जार, कभी भी निपटा सकती है। और दूसरे ने भी बोला, जार आप तो गद्दी छोड़ दो, इसी में भलाई है। जार ने 2 मार्च को गद्दी छोड़ने की बात मान ली और 2 मार्च को गद्दी छोड़ दी, मतलब अपना मुकुट उतारकर अलग कर दिया। सोवियत और ड्यूमा के नेताओं ने शासन चलाने के लिए एक अंतरिम सरकार का गठन कर लिया। इस तरह से हमने देखा कि जिस तरह फ्रांस में राजा को अपने पद से हटाकर संविधान की बात माननी पड़ी थी संविधान सभा की, उसी तरह से रूस में भी जार ने बोला जनता के आगे मैं नतमस्तक हूँ, अब आप जो निर्णय लेना चाहें लीजिए, मैं जार का पद त्याग करता हूँ। जार का पद त्याग करने के बाद ही निर्वाचित सदस्य, जो ड्यूमा के निर्वाचित सदस्य थे और जो सोवियत सैनिकों और मजदूरों ने मिलकर बनाई थी, इनकी एक बैठक होती है। इस बैठक में क्या निर्णय होता है ये हमने देखा यहाँ पर कि इन लोगों ने मिलकर एक अंतरिम सरकार का गठन कर लिया, मतलब आंदोलनकारी मजदूर, सेना के सिपाही और ड्यूमा के निर्वाचित राजनेता, उदारवादी, रूढ़िवादी, समाजवादी, सारे लोगों ने मिलकर एक अंतरिम सरकार का गठन कर लिया। अंतरिम सरकार के गठन के बाद यह तय किया गया कि आपस में चर्चा की गई और यह तय किया गया कि रूस के भविष्य के लिए हमको एक संविधान सभा बनानी चाहिए और रूस का भविष्य कैसा हो, मतलब इसके चुनाव कैसे हों, यहाँ पर सत्ता किसकी हो, कैसी हो, इन सारी चीज़ों का काम एक संविधान सभा को सौंप दिया जाए। और संविधान सभा का जो निर्माण है वह कैसे हो, वह सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के आधार पर किया जाए। तो इस तरह से फरवरी 1917 में राजशाही को गद्दी से हटाने वाली, मतलब फरवरी 1917 में जार को अपनी गद्दी से हटा देने वाली जो क्रांति हुई, उस क्रांति का श्री गणेश, उस क्रांति का झंडा पेत्रोग्राद की जनता ने अपने हाथ में लिया था, आम जनता ने, सामान्य जनता ने अपने हाथों में उठा लिया था। तो ये हो गई थी फरवरी क्रांति। इसी को बोलते हैं फरवरी क्रांति, जिसमें जार को अपनी गद्दी से हटने के लिए विवश कर दिया गया। अब यदि आपको एग्जाम में आता है कि फरवरी क्रांति क्या है, तो अभी तक जो स्टोरी बताई है उसको शॉर्ट में बता सकते हैं। अच्छा, एक बात और बता दूं कि मैं बहुत जल्दी आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक सीरीज लेकर आने वाला हूं, तो उसमें हम इन सारी चीज़ों पर डिटेल में चर्चा कर लेंगे। अब हम देखते हैं कि फरवरी के बाद होता क्या है। यहाँ पर हमने अभी तक देख लिया कि फरवरी के महीने में क्रांति हुई, जार को सत्ता से हटा दिया। अब जार सत्ता से हट चुका है। अब ऐसी स्थिति में क्या किया जाए? हम लोगों ने यहाँ पर देख लिया है कि पेत्रोग्राद में क्रांति हुई, मजदूरों ने, सैनिकों ने, राजनेताओं ने, सारे लोगों ने जार का विरोध किया, जार को सत्ता से हटा दिया। निर्णय ले लिया गया कि एक संविधान सभा का निर्माण कर लेंगे और ये संविधान सभा रूस के लिए नियम कानून बनाएगी और इन नियम कानूनों के आधार पर रूस का शासन चलेगा। लेकिन अब बारी आती है कि जब तक संविधान सभा का निर्माण हो नहीं जाता तब तक रूस में क्या हुआ, मतलब फरवरी की क्रांति के बाद रूस में क्या घटना घटी, इसको जानने की उत्सुकता आपके मन में आ रही होगी। तो चलिए हम देखते हैं कि फरवरी के बाद क्या हुआ। अंतरिम सरकार में जो है वे सैनिक अधिकारी, भूमि स्वामी और उद्योगपति जो थे वे बहुत ज़्यादा प्रभावशाली थे। सामान्य लोगों का वहाँ पर जो मजदूर आंदोलनकारी थे ये भी कहीं ना कहीं भूमि स्वामी और उद्योगपतियों के संरक्षण में आंदोलन कर रहे थे। अक्सर ये होता है, हम लोग देखते हैं कि आंदोलन निचले वर्ग का लोग आरंभ करते हैं और उसका फायदा बड़े लोग उठा ले जाते हैं। तो यहाँ पर भी जब अंतरिम सरकार का गठन कर लिया, कौन ने? आंदोलनकारियों ने और इन अधिकारियों, भूस्वामी और उद्योगपतियों ने मिलकर। तो इसमें प्रभावशाली हो गए सैनिक अधिकारी, भूमि स्वामी और उद्योगपति। भाई सामान्य जनता वैसे यस सर यस सर बोलने लगती है इनके प्रभाव को देखकर। वही रूस में हुआ कि जब रूस में सैनिकों ने जनता का साथ दिया, भूमि स्वामियों ने जनता का साथ दिया, उद्योगपतियों ने जनता का साथ दिया, तो जनता बड़ी कृतज्ञ हो गई और उसने इन लोगों के हवाले सत्ता सौंप दी। लेकिन इनमें से कुछ लोग ऐसे थे जैसे उदारवादी और समाजवादी। ये लोग ये चाहते थे कि जल्द से जल्द निर्वाचन हो, सरकार चुनी जाए, मतलब वोट डालकर चुनी जाए, अंतरिम सरकार ही अंतिम विकल्प ना रहे। ये उनकी मंशा थी किनकी? उदारवादियों की और समाजवादियों की। ये चाहते थे कि जल्द से जल्द निर्वाचित सरकार का गठन हो, संविधान सभा का निर्माण हो। उस दौरान जनसभा करने, संगठन बनाने पर पाबंदी लगा दी गई थी, सरकार ने लगा दी थी, ये सारी पाबंदियां हटा ली गईं। अब हालांकि निर्वाचन का जो तरीका था वह सभी जगह एक सा नहीं था, लेकिन पेत्रोग्राद सोवियत की तर्ज पर सभी जगह पर सोवियतें बना ली गई थीं। सारे रूस में छोटी-छोटी परिषदें बनने लगीं, ग्राम स्तर पर, नगर स्तर पर। इन परिषदों को बनाने के लिए जो चयन की पद्धति थी, जो चुनाव की पद्धति थी, निर्वाचन का जो सिस्टम था वो अलग-अलग था, थोड़ा-थोड़ा चेंज के साथ। लेकिन हाँ, फाइनली सोवियत सभी जगह बन रही थी, मतलब आंदोलनकारी और भूस्वामी, सैनिक अधिकारी, इन लोगों के साथ मिलकर सोवियतें मतलब परिषदें तैयार की जा रही थीं। जब परिषदें तैयार हो रही थी, रूस का माहौल ठीक हो गया था, तो आपको एक नया नाम यहाँ पर एंट्री होती है, व्लादिमीर लेनिन। इनको रूस से दूर कर दिया गया था, हमने देखा था कि इनको निर्वासित कर दिया गया था। अप्रैल 1917 की बात है, बोल्शेविकों के निर्वासित नेता, निर्वाचित लिखा है यहाँ, ये निर्वासित है, निर्वासित नेता जो व्लादिमीर लेनिन थे वे रूस लौट आए। कब लौट के आए? अप्रैल 1917 में। व्लादिमीर लेनिन रूस में लौट कर आए और लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक्स जो थे वे 1914 से ही युद्ध का विरोध कर रहे थे। कौन से युद्ध का? प्रथम विश्व युद्ध का वो लोग विरोध कर रहे थे और बोल रहे थे कि सोवियतों को अब सत्ता अपने हाथों में ले लेनी चाहिए। लेनिन ने भी इसी बात का समर्थन करते हुए एक बयान जारी कर दिया। उसने ये कहा कि युद्ध तत्काल समाप्त किया जाए, मतलब रूस जो प्रथम विश्व युद्ध में संलग्न है उस युद्ध से रूस अपने हाथ वापस खींच ले। साथ ही सारी जमीनें किसानों को दे दी जाएं। वो कुलीनों के पास, नवाबों के पास, सामंतों के पास जो भी ज़मीन है, सरकारी ज़मीन है, वो सारी ज़मीनों का पट्टा किसानों को दे दिया जाए, ज़मीन सरकार के पास बिल्कुल ना रहे। और एक महत्वपूर्ण बात, बैंकों का, उद्योगों का राष्ट्रीयकरण कर दिया जाए। इन तीनों मांगों को लेनिन ने जो मांगी उसको अप्रैल थीसिस के नाम से जाना जाता है। अब आपकी परीक्षा में यदि पूछा जाता है कि अप्रैल थीसिस के जनक कौन थे, अप्रैल थीसिस किसने दी, तो व्लादिमीर लेनिन, केवल लेनिन भी लिखते हैं तो भी पर्याप्त है। और ये पूछा जाता है कि अप्रैल थीसिस क्या थी, तो आप बता सकते हैं कि अप्रैल थीसिस मतलब जो बोल्शेविकों का नेता था व्लादिमीर लेनिन, उसने तीन डिमांड्स की और उन तीन डिमांड्स में पहली डिमांड थी प्रथम विश्व युद्ध तत्काल समाप्त किया जाए, किसानों में जमीन बांट दी जाए, ये दूसरी मांग थी, और तीसरी मांग थी उद्योगों का और बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया जाए। जब व्लादिमीर लेनिन ने अप्रैल थीसिस के अंतर्गत तीन मांगें प्रस्तुत की और उन्होंने यह सुझाव दिया कि अपने रेडिकल उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बोल्शेविक पार्टी का नाम कम्युनिस्ट पार्टी रख दिया जाए, यह काम भी लेनिन ने किया। उसने सडनली अपना विचार मतलब अप्रैल थीसिस दी और साथ ही बोल्शेविक पार्टी का नाम बदलकर कम्युनिस्ट पार्टी जैसे ही किया, लोगों को उसके बारे में सुनकर बहुत हैरानी हुई। उनको लगा कि क्रांति का अभी सही समय नहीं आया है, अभी समाजवादी क्रांति के लिए वक्त नहीं है, इसलिए अभी जो अंतरिम सरकार रूस में चल रही है उसको सपोर्ट करना चाहिए और जैसे ही मौका आता है वैसे ही हम सत्ता अपने हाथ में लेकर और ये सारी चीज़ें हम करने लगेंगे। लेकिन अगले कुछ महीनों में जो घटनाएं घटी उन्होंने लेनिन को सही साबित कर दिया अपने समर्थकों की नज़रों में। उनको लगा कि हाँ ये ठीक है। क्या घटनाएं घटी? गर्मियों में मजदूर आंदोलन और ज़्यादा फैल गया। स्थिति ये हुई कि मजदूरों का आंदोलन गर्मी जैसे जैसे आई, ठंड जाने के बाद वह और ज़्यादा उग्र रूप धारण करने लगा।
औद्योगिक इलाकों में अलग-अलग फैक्ट्री कमेटियां बनाई जाने लगी। इन फैक्ट्री कमेटियों के माध्यम से मजदूर क्या करते थे, मालिकों के तौर तरीकों पर सवाल खड़ा करने लगे। वे बोलने लगे कि मालिक ठीक नहीं कर रहे हैं, फैक्ट्री मालिक जो है वह बहुत गलत कर रहे हैं, फैक्ट्री मालिक हमारे साथ में काम के घंटे भी नहीं कम कर रहे हैं। साथ ही साथ इन फैक्ट्री कमेटियों की संख्या लगातार बढ़ने लगी, ट्रेड यूनियंस की संख्या बढ़ने लगी, यहाँ तक कि सेना में भी सिपाहियों की समितियाँ गठित होने लगी। जून में लगभग 500 सोवियतों ने अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस में अपने प्रतिनिधि भेजे। अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस मतलब जितनी भी रूस में सोवियतें गठित हुई थी उन सोवियतों की एक प्रतिनिधि सभा हुआ करती थी, अखिल रूसी सोवियत कांग्रेस। उसमें जून में जब उसकी बैठक हुई तो सारी सोवियतों ने जितने भी रूस में गठित हुई थी उनमें से लगभग 500 सोवियतों ने अपने प्रतिनिधि उस रूसी सोवियत कांग्रेस में भेजे। जैसे जैसे अंतरिम सरकार की ताकत कमज़ोर होती जा रही थी, बोल्शेविकों का प्रभाव बढ़ते जा रहा था। बोल्शेविक लेनिन के नेतृत्व में प्रभावशाली होने लगे। सरकार भी असंतोष को दबाने के लिए सख्त कदम उठाने लगी। सरकार ने फैक्ट्रियां चलाने की मजदूरों की द्वारा की जा रही कोशिशों को रोकना, मजदूरों के नेताओं को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। जुलाई में 1917 की बात है, बोल्शेविकों द्वारा आयोजित किए गए विशाल प्रदर्शन का भारी दमन किया गया। पुलिस द्वारा बहुत मारपीट की गई उसमें, और इस वजह से बहुत सारे नेताओं को या तो छुपना पड़ा या उनको भागना पड़ा। उधर गांवों में जो किसान थे और उनके जो समाजवादी क्रांतिकारी नेता थे, वे जो है भूमि पुनर्वितरण के लिए दबाव डालने लगे। उनका कहना था कि अब जल्द से जल्द ज़मीनों का वितरण किसानों के लिए कर दिया जाए। इसके लिए भूमि वितरण समितियां बना दी गई, भूमि समितियां तैयार कर दी गईं जो ज़रूरतमंदों को निर्धारित मात्रा में ज़मीनें प्रदान करती थी। सामाजिक क्रांतिकारियों से प्रेरणा और प्रोत्साहन लेते हुए जुलाई से सितंबर के बीच किसानों ने बहुत सारी ज़मीनों पर अपना कब्जा कर लिया। चारों तरफ माहौल ही ऐसा हो गया था तो किसानों को लगा कि जो ज़मीन जिसको जहां मिल जाए उस पर कब्जा कर लो, और किसानों ने जुलाई से सितंबर के बीच बहुत सारी ज़मीनों पर अपना कब्जा जमा लिया। तो इस प्रकार आप लोगों ने देखा कि रूसी क्रांति अपने यात्रा पर अपने अंजाम की तरफ धीरे-धीरे बढ़ने लगी। फरवरी क्रांति ने जार को अपनी सत्ता से हटा दिया। अब जब जार को अपनी सत्ता से हटा दिया तो अंतरिम सरकार गठित हो गई। अंतरिम सरकार से लोग ये अपेक्षा करने लगे कि जल्द से जल्द निर्वाचित सरकार चुनी जाए। अंतरिम सरकार जैसे जैसे कमजोर होती, बोल्शेविकों के प्रभावशाली होने का सिलसिला बढ़ने लगा। बोल्शेविकों का नेता कौन था? व्लादिमीर लेनिन। और भूमि पुनर्वितरण के लिए गांव में किसानों ने दबाव बनाना शुरू कर दिया। दबाव बना तो भूमि वितरण समितियां बना दी गईं।
इस अव्यवस्था का कहें या व्यवस्था का कहें, बहुत सारे किसानों ने बेजा लाभ उठा लिया और उन्होंने जमीनों के टुकड़ों पर, पर जिसको जहां लगा कब्जा कर लिया। इसके क्या परिणाम हुए इनको हम अगले अध्यायों में भी समझेंगे कि किसानों को जमीन वितरण के लिए जो जहां जगह मिली, जिसको जैसी कब्जा करने का मौका मिला उन्होंने कब्जा कर लिया। इसका, इस हौच-पौच का एक जगह पर नुकसान भी हुआ सैन्य मोर्चों पर, उसको हम अगले वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो में आप लोगों ने देख लिया पेत्रोग्राद की फरवरी क्रांति और फरवरी क्रांति के बाद क्या हुआ। अगले वीडियो में हम अक्टूबर के बारे में भी देखेंगे कि अक्टूबर 1917 में क्या हुआ, जिसे हम अक्टूबर क्रांति कहते हैं। चलिए वो हम पढ़ेंगे बाद में। आज हमने जो पढ़ा, जो समझा, उस पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, उनको आप नोट कर लीजिए। पहला प्रश्न है, पेत्रोग्राद किस नदी के किनारे बसा है या बसा था? दूसरा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तीसरा, पेत्रोग्राद सोवियत का जन्म कैसे हुआ? चौथा, जार ने सत्ता का त्याग कब किया? और अंतिम प्रश्न, अप्रैल थीसिस क्या है या किसे कहते हैं? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस को लेकर के ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रूस के पुराने कैलेंडर में और आज के कैलेंडर में लगभग 15 से 17 दिनों का अंतर आ गया है। तो उस समय जो 23 फरवरी थी वो मार्च के महीने में इस विशेष दिन पर तब्दील हो गई थी। यही विशेष दिन इस प्रश्न के उत्तर में आपको लिखना है कि वह कौन सा दिन है मार्च का जिसमें अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तो चलिए आप लोग इन प्रश्नों का उत्तर दीजिए और हाँ, उस जन आंदोलन को बिल्कुल भी मत भूलिएगा। क्यों? क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। इस बात को, इस मूल वाक्य को, इस स्वास्थ्य वाक्य को याद रखिए और सबको रटा दीजिए। चलिए तो आप लोग ये काम भी करिए और साथ में हाँ, आप स्कूल जाना मत भूलिएगा। आपके नाइन्थ क्लास के नामांकन फॉर्म और कक्षा 10 के परीक्षा फॉर्म भराए जा रहे हैं। जिन बच्चों की शुल्क लगनी है वे अपने स्कूल्स में निर्धारित फीस जमा कर दें। साथ ही जो बच्चे निःशुल्क फॉर्म भरने की श्रेणी में आते हैं वे अपने निर्धारित दस्तावेजों को कार्यालय में जमा करा दें। इस तरह से आप लोग ये काम भी करते रहें, पढ़ाई भी करते रहें और देखते रहें e-Classes by Manish sir. मुझे इजाज़त दें। जय हिंद।